Bihar में इस वक्त उमस भरी गर्मी से परेशान बिहारवासी अभी भी बारिश के इंतजार में है। Bihar के अलग अलग जिलों में सामान्य से पाँच प्रतिशत से लेकर 45 प्रतिशत तक बारिश कम हुई है। इस बीच प्रदेश में दो चार जिलों को छोड़कर फिलहाल आगामी चार दिनों तक बारिश के आसार दिखाई नहीं दे रहे हैं। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार Bihar और आसपास के क्षेत्रों में कोई नया सिस्टम बनता भी नहीं दिख रहा है, तो वहीं मानसून का टर्फ लाइन भी Bihar से काफ़ी दूर होकर गुजर रही है। इससे प्रदेश में सामान्य वर्षा नहीं हो रही है। लोग उमस भरी गर्मी से परेशान हैं और बारिश का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने शुक्रवार को यानी कि आज राज्य के चार जिले नालंदा, नवादा, बक्सर और सिवान में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं शेष जिलों में 31 जुलाई तक भारी बारिश की संभावना नहीं है। दरअसल मानसून के अक्षीय रेखा बीकानेर, सीकर, ग्वालियर से होकर रांची होते हुए गुजर रही है, जिससे प्रदेश के कई जिलों में बादल छाए रहेंगे, लेकिन जमकर बारिश नहीं होगी। हालांकि इस प्रभाव से दक्षिण Bihar के कुछ कुछ जिलों में हवा चलने के कारण तापमान में थोड़ी कमी आ सकती है, लेकिन उमस भरी गर्मी से राहत नहीं मिलेगी। बता दें कि Bihar में कई जिलों में सामान्य से बेहद कम बारिश हुई है। गत 25 जुलाई तक प्रदेश के 36 जिलों में औसत से कम बारिश हुई है। सहरसा, समस्तीपुर और वैशाली में चौवन प्रतिशत सबसे कम बारिश हुई है। इसके अतिरिक्त सारण में तिरपन प्रतिशत, मधेपुरा में उनचास, पटना में अड़तालीस, रोहतास में सैंतालीस, भभुआ में छियालीस, मुजफ्फरपुर में पैंतालीस प्रतिशत कम बारिश हुई है। वहीं अररिया में चौदह, अरवल में पाँच, औरंगाबाद में उनतीस, बांका में उन्नीस, भागलपुर में उनचालीस, भोजपुर में सैंतीस, बक्सर में सत्ताईस, पूर्वी चंपारण में बीस, गया में तेईस, गोपालगंज में चौबीस, जहानाबाद में इकतीस, जमुई में छब्बीस, कटिहार में तैंतीस प्रतिशत कम बारिश हुई है। ऐसे में किसानों के समक्ष धान रोपनी की समस्या उत्पन्न हो गई है। किसान पंपिंग सेट से धान रोपने के जुगाड़ में है, जो काफ़ी महंगे होते हैं। Bihar में कई जिलों में सामान्य से बेहद कम बारिश हुई है। गत 25 जुलाई तक प्रदेश के 36 जिलों में औसत से कम बारिश हुई है। एक बार फिर से बता दें कि Bihar के अलग अलग जिलों में सामान्य से 5 प्रतिशत से 45 प्रतिशत तक बारिश कम हुई है। इस बीच प्रदेश में दो चार जिलों को छोड़कर फिलहाल आगामी चार दिनों तक बारिश के आसार दिखाई नहीं दे रहे हैं। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार Bihar और आसपास के क्षेत्रों में कोई नया सिस्टम बनता नहीं दिख रहा है। वहीं मानसून का टर्फ लाइन भी Bihar से काफ़ी दूर होकर गुजर रही है। इससे प्रदेश में सामान्य वर्षा नहीं हो रही है। लोग इस वक्त उमस भरी गर्मी से परेशान हैं और बारिश का इंतजार कर रहे हैं।